Hello everyone and welcome to the channel of KV Teachers Guild. So students, आज इस वीडियो में हम लोग class थर्ड EVS का Chapter नंबर 14 कवर करने वाले हैं, जिसका नाम है the story of the food. Food की स्टोरी है ये आपकी। तो पहले हम लोग इस वीडियो में मैं आपको Chapter रीड कराऊंगी एंड हिन्दी में पूरा Chapter एक्सप्लेन करूंगी, प्लस NCERT के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो भी हम लोग साथ साथ करते हुए चलेंगे। आफ्टर दैट एक और वीडियो आएगी आपकी जिसमें कि वर्कशीट होगी एंड देन क्विज होगी। सो सभी वीडियोज़ आप लोग ध्यान से देखेंगे so that you will get good marks in quiz. Okay, on that note let's start now. कोई भी बच्चा नया है चैनल पर तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि कोई भी वीडियो आपकी क्लास की नेक्स्ट टाइम आती है तो आपसे मिस ना हो। The story of the food, starting में एक पिक्चर दी हुई है, देखते हैं पिक्चर में क्या कह रहे हैं ये। Look at this pictures given above. Pictures जो ऊपर दिए उनको ध्यान से देखिए और बताइए कि what kind of work are people doing in both the families. दोनों फैमिली में लोग क्या काम कर रहे हैं। तो चलिए पहले वेनू की फैमिली को देखते हैं। ये वेनू की फैमिली है। फर्स्ट पिक्चर में mother is preparing food, mother जो है वो खाना बना रही हैं and father is cleaning the floor. Father जो है वो फ्लोर को क्लीन कर रहे हैं। सेकेंड पिक्चर में अगर आप देखेंगे so all the people of the family are eating food together, सभी लोग खाना साथ में खा रहे हैं। थर्ड पिक्चर आप देखेंगे तो mother and father are reading newspaper and Venu is cycling. यहाँ पर ये दोनों न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं और वेनू जो है वो साइकिलिंग कर रही है। ओके, नेक्स्ट पिक्चर आप देखिए तो नेक्स्ट है आपकी रानी की फैमिली। फर्स्ट पिक्चर में mother is cooking food, mother खाना बना रही हैं। सेकेंड पिक्चर में आप देखिए तो मेल मेंबर्स जो हैं वो सिर्फ खाना खा रहे हैं, they are having food and Rani is serving the food, Rani food को सर्व कर रही है यहाँ पर। थर्ड पिक्चर में हम देखेंगे तो Rani and her mother are fetching water, I think water ये रानी के सर के ऊपर water and this is something grass I think, not बहुत कुछ बड़ा बर्तन टाइप में है ये। And father is reading newspaper, father newspaper read कर रहे हैं। तो आप देखिए रानी की फैमिली में हमेशा वुमेन जो हैं वो काम कर रही हैं, मेल मेंबर नहीं, और यहाँ पर सब मिल के काम कर रहे हैं। ठीक है, is your family like any of these families, क्या आपकी फैमिली इनमें से किसी की भी फैमिली जैसी है? यस, ऑफ विच टाइप, किसकी फैमिली जैसी है उनका आप नाम लिखेंगे। आपकी फैमिली वेनू जैसी है या फिर रानी जैसी है? वेनू जैसी होगी तो डेफिनेटली अच्छा होगा। How is your family like theirs, और कैसे आपकी फैमिली उनके जैसे, क्या सिमिलैरिटी है दोनों में। Okay, next is if not let us talk about talk about your family. अगर आपकी फैमिली उनके जैसे नहीं है तो आपको आपकी फैमिली के बारे में बताना है। Do all the people in your family eat together, if not why, क्या सभी लोग आपकी फैमिली में साथ में खाना खाते हैं, और अगर नहीं खाते तो ना खाने का क्या रीज़न है? तो अगर खाते हैं तो आप येस लिख देंगे सिंपल, और अगर नहीं खाते तो रीज़न बताएंगे। हो सकता है कि फादर क्योंकि काम पर जाते हैं, गो टू ऑफिस।
आप न्यूज़, आप स्कूल जाते हैं, है ना, तो इसलिए साथ में नहीं खाते, लेकिन डिनर साथ में करते हैं, तो जैसा भी है वो आप यहाँ पर लिख देंगे। Yes we all have dinner together, ये आप लिख सकते हैं। Next is who eats last in your family. आपकी फैमिली में लास्ट में कौन खाता है? अगर सब साथ में खाते हैं तो फिर तो ये क्वेश्चन अराइज ही नहीं होता। अगर ऐसा नहीं है तो लास्ट में कौन खाता है? हो सकता है मदर पहले बना रही है खाना, सबको सर्व करती है और लास्ट में वो खाती हो, या फिर जैसे भी है इसका आंसर आप यहाँ पर लिखेंगे। Next question is why does not help in cooking, who does not help in cooking food in the family and why. क्या आपके घर में कोई ऐसा है जो खाना बनाने में हेल्प नहीं करता है और नहीं करता है तो क्यों नहीं करता है, क्या रीज़न है? या आपको खुद की फैमिली का लिखना है, डेफिनेटली सबके आंसर्स डिफरेंट होंगे। In the table some of the work done in the house are mention. यहाँ पर कुछ घर के कुछ काम दिए हुए हैं जो आपके घरों में होते हैं। Find out who does them in your house and who does them in your friend's house. आपके घर में उन्हें कौन करता है, आपके फ्रेंड के घर में कौन करता है। कुकिंग food, खाना कौन बनाता है, आपकी मदर बनाती है तो आप यहाँ पर मदर लिखेंगे। आपके फ्रेंड के घर में कौन करता है आप वो लिखेंगे। हो सकता है उनकी ग्रैंड मदर बनाती हो या फिर फादर हेल्प करते हो। Buying things from the market, market से चीज़ें कौन लेके आता है तो हो सकता है फादर लाते हो, हो सकता है फादर एंड मदर दोनों लाते हो, तो आप जो भी है वो आप यहाँ पर लिख देंगे। नेक्स्ट is sweeping, घर में स्वीपिंग का काम कौन करता है, झाड़ू लगाने का काम कौन करता है, मेड करती है, मदर करती है, आप हेल्प करते हैं, जो भी करता है उसका नाम लिखना है। क्लीनिंग यूटेंसिल्स, बर्तन कौन साफ करता है, फिलिंग वाटर, पानी कौन भरता है, इन सब में आपको उन फैमिली मेम्बर्स के नाम लिखने हैं। ओके, तो this work also you have to do yourself. Next is who does more work, कौन घर में ज़्यादा काम करता है, आपके घर में सबसे ज़्यादा काम कौन करता है और आपके फ्रेंड के घर में। I think आपकी जो मदर है वो सबसे ज़्यादा हेल्प करती हैं, तो दूसरों की भी, उनके कामों में भी और खुद के काम भी अपने करती है। तो ये जनरल व्यू है, आपके घर में डिफरेंट हो सकता है, आप अपने अकॉर्डिंग लिखेंगे। अब आगे आते हैं, where does what we get come from, जो हमारे घर में चीज़ें आती है वो कहाँ से आती हैं। The names of some food items are given below, यहाँ पर आपको कुछ food आइटम्स के नाम दिए हुए हैं। एड सम मोर, कुछ और आप लिख सकते हैं। Name to the list. Draw green circle those items that we get from plant, जो आपको प्लांट से मिलते हैं उनके ऊपर आपको ग्रीन सर्कल लगाना है और रेड लगाना है जो आइटम्स आपको एनिमल से मिलते हैं। चलिए, this is something interesting. तो जो इन्होंने दिए हुए हैं पहले उनको देख लेते हैं, फिर हम ऐड करेंगे अपनी तरफ से। So first is honey. Okay, honey आपको डेफिनेटली हनी बी से मिलता है जो कि एक एनिमल है, तो यानी कि इसको हम लोग रेड कलर करेंगे इसके ऊपर सर्कल। सो हनी रेड से हो गया। पहले एनिमल वाले देख लेते हैं। फिश एनिमल, ये भी रेड होगा। नेक्स्ट मिल्क आपको एनिमल से मिलता है। नेक्स्ट मीट एनिमल से मिलता है। एग आपको हेन देती है तो ये भी एनिमल से मिलता है आपको। एंड I think बस इतना ही, कोई और मिलेगा बीच में तो तब करते हैं। ग्रीन कलर चूज़ करते हैं। टर्मरिक आपको प्लांट से मिलती है, लेमन प्लांट से मिलता है, अजवाइन प्लांट से मिलती है, banana plant, potato plant, corn, spinach, onion, tomato. Okay, so ये आपको प्लांट से मिलते हैं, इसलिए इनके ऊपर आप ग्रीन सर्कल करेंगे। अब कुछ आपको अपनी तरफ से लिखना है, जैसे कि अब हम लिख देते हैं, एक second, now we have to write. अब चिली लिखते हैं यहाँ पर।
चिली प्लांट से मिलती है, इसलिए इसको ग्रीन से कलर करेंगे आप, मैंने तो ग्रीन से लिख ही दिया है। ओके, नो प्रॉब्लम। अब और कुछ योगर्ट, दही आपको किससे मिलती है? Yogurt, U R T. Wait a minute, इनको आपने कर लिया। अब कुछ जो हमें अपनी तरफ से लिखना है, that I am writing here. हम्म, ये आपको एनिमल से मिलता है because गाय के दूध से या फिर भैंस के दूध से बनाया जाता है। नेक्स्ट आप लिख सकते हैं जो आपको एनिमल से मिलता है, चीज़। राइस आपको प्लांट से मिलता है, वो आप लिख सकते हैं यहाँ पर, राइस ग्रीन से सर्कल करेंगे उसको। और नेक्स्ट is wheat, ये आपको प्लांट से मिलता है। एंड चीज़ हो गया, कोरिएंडर लिख सकते हैं घर में जो है, ये भी आपको प्लांट से मिलता है। ओके, तो इस तरीके से आप इस लिस्ट को कंप्लीट करेंगे। आगे आते हैं, व्हेन यू आर सिक, जब आप बीमार होते हैं, do you take any medicine which we get from plant? तो क्या आप कोई मेडिसिन लेते हैं जो प्लांट से मिलता है? What do you take when you get, आप क्या लेते हैं जब आप बीमार होते हैं? मेडिसिन का नाम नहीं है आपको लिखना है, प्लांट या फिर जो आपको प्लांट प्रोडक्ट आप लेते हैं उनके नाम लिखने हैं। जैसे कि आप अगर चोट लग जाती है आपको तो आप क्या करते हैं, वी अप्लाई टर्मरिक, कहते हैं ना हल्दी लगा लो, टर्मरिक, तो ये आप यहाँ पर लिखेंगे। Next is have stomach ache, अगर आपको पेट में दर्द है तो आप क्या लेते हैं जो प्लांट से मिलता है आपको, अजवाइन ले लेते हैं जो कि आपके किचन में अवेलेबल होगी, and black salt with water, काला नमक ले लेते हैं हम लोग, ठीक। ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आप स्टमक एक में ले सकते हैं। आगे आते हैं, next is have cough and cold, अगर आपको खांसी जुकाम है तो आप क्या लेंगे, मिल्क विद टर्मरिक, कहा जाता है ना रात को हल्दी का दूध ले लो विद टर्मरिक, चोट लगती है तब भी मिल्क विद टर्मरिक आप ले सकते हैं, तो ये आप यहाँ पर लिख देंगे। Next is have a toothache, अगर आपको दांत में दर्द है तो आप क्या करेंगे, पुट क्लोव, एक लौंग लेंगे इन माउथ और उसको दांत के नीचे रख लेंगे तो आपका टूथ एक कम हो जाएगा, ठीक। तो ये कुछ घरेलू नुस्खे हैं आपके। नेक्स्ट आगे आते हैं, choose the correct basket for each item, draw the line to match. आपको बास्केट चूज करनी है करेक्ट किसकी कहाँ पर है। यहाँ पर चार पार्ट्स आपको दिए हुए हैं, कौन किस कौन सा फ्लावर खाया जाता है, किसकी लीव्स खाई जाती है, किसका कोई और पार्ट या किसका फ्रूट खाया जाता है। तो जिंजर से शुरू करते हैं। जिंजर का आपका स्टेम खाया जाता है एक्चुअली, स्टेम रूट, तो जिंजर को आप लोग यहाँ से एनी अदर पार्ट से मैच करेंगे इस तरीके से। कैरेट अगर देखें तो कैरेट की आप भी अदर पार्ट खाया जाता है, रूट खाई जाती है क्योंकि मैंगो का फ्रूट खाया जाता है तो मैंगो आप फ्रूट से मैच करेंगे। आंवला का भी फ्रूट खाया जाता है, जैक फ्रूट का भी फ्रूट खाया जाता है, फ्रेंच बीन्स का अदर पार्ट खाया जाता है क्योंकि बीन्स खाई जाती है उसकी, ऑल दो बीन्स आप फ्रूट में भी डाल सकते हैं। स्पिनच की लीव्स खाई जाती है तो इसको आप यहाँ से मैच करेंगे। लोटस स्टेम का स्टेम खाया जाता है तो अदर पार्ट से मैच होगा। Let me choose other colour now. Okay, next is mustard. Mustard का भी अदर पार्ट खाया जाता है बिकॉज के सीड खाए जाते हैं तो इसको आप यहाँ से मैच करेंगे। करी लीव्स की पत्तियाँ खाई जाती है तो आप लीव्स से मैच करेंगे, कड़ी पत्ता जिसे आप कहते हैं। नेक्स्ट is Okay, next is cauliflower, flower खाया जाता है तो इसको आप फ्लावर से मैच करेंगे। रेडिश, रेडिश का भी अदर पार्ट खाया जाता है, रूट खाई जाती है तो यहाँ से मैच करेंगे। पोटैटो का स्टेम खाया जाता है तो अदर पार्ट से मैच करेंगे। बनाना का फ्रूट खाया जाता है तो अदर पार्ट से मैच करेंगे आप लोग। ओके, uh, ये रह गया एक फ्लावर ऑफ कचनार, इसका फ्लावर खाया जाता है, नाम से पता आपको लग रहा है। ओके, सो ये आपका वो पार्ट्स हैं फ्रूट के जो कि अलग-अलग खाए जाते हैं। तो फ्लावर किन किन के खाए जाते हैं? कचनार एंड कॉलीफ्लावर, याद रखेंगे आप लोग। लीव्स आप खाते हैं, स्पिनच एंड करी लीव्स, कड़ी पत्ता। नेक्स्ट फ्रूट, आप फ्रूट को तो वैसे भी आप बहुत सारे एग्जाम्पल दे सकते हैं, मैंगो, जैक फ्रूट यहाँ पर और आंवला। और अदर पार्ट में अगर हम देखें कई बार आपका स्टेम, जैसे कि आलू, आलू को बिल्कुल भी जड़ नहीं बोलना है, वो स्टेम है। तो ये कुछ आपके अदर पार्ट्स खाए जाते हैं, पोटैटो, रेडिश एंड आपका इसमें और कौन सा मैच हो रहा है यहाँ से, लोटस स्टेम। ओके, ये कुछ चीज़ें हैं जिनके बाकी अदर पार्ट हम खाते हैं। तो ये आपका पूरा Chapter है। आई एम श्योर Chapter आप सभी को समझ में आ गया होगा। इसके बाद इसकी एक वर्कशीट होगी जो कि जिसमें हम कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स करेंगे and then there will be a quiz. Okay, so thank you so much for watching.